दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो पर। दोस्तों आप ये जो stabilizer रखा हुआ देख रहे हैं, तो आज हम आपको बताएंगे हमने इसे कैसे बनाया है, हमने इसमें कौन-कौन से पार्ट्स यूज़ किए हैं, कैसे इसके कनेक्शंस किए हैं, कैसे इसकी सेटिंग की है। तो फिर आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए इस stabilizer को बनाने में हमने ये सारे पार्ट्स यूज़ किए हैं। देखिए एक बॉडी है, ये फोल्डिंग बॉडी है, इसके अलग-अलग हिस्से में डिवाइड है। चार पीस रिले यूज़ की हैं, पच्चीस एम्पेयर की रिले हैं, चौबीस वोल्ट से ऑपरेट होने वाली रिले हैं, तीन कंट्रोलिंग रिले हैं और एक टाइमर और हाई कट के लिए हम रिले यूज़ करेंगे। चार पीस लेग्स यूज़ करेंगे, एक एस टी थ्री यूज़ करेंगे, एस टी थ्री तीस एम्पेयर का है, एक एम सी बी यूज़ करेंगे, पच्चीस एम्पेयर की एम सी बी है और ये माइक्रो कंट्रोलर सर्किट यूज़ करेंगे। एक स्विच यूज़ किया है जो कि मीटर पर इनपुट और आउटपुट देखने के लिए है। और देखिए हम ये ट्रांसफार्मर यूज़ करेंगे। ट्रांसफार्मर काफ़ी पुराना ट्रांसफार्मर है, ये ये टोरो ट्रांसफार्मर कहलाता है, गोल कोर में ट्रांसफार्मर होता है। तो हम ये ट्रांसफार्मर यूज़ करेंगे। ट्रांसफार्मर लगाने का मकसद ये है ताकि आपको दिखा सकें कि हम इसमें जो सर्किट यूज़ कर रहे हैं माइक्रो कंट्रोलर सर्किट, ये नए और पुराने किसी भी ट्रांसफार्मर के साथ एडजस्ट हो जाता है और बहुत अच्छी इसकी परफॉर्मेंस आती है। तो बिना देर किए हम सारे पार्ट्स इस बॉडी के अंदर फिट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों पार्ट्स की फिटिंग लगभग हो चुकी है। एमसीबी हम इसमें बाद में इंस्टॉल करेंगे। तो आपको अंदर से दिखाते हैं कि देखिए अब ये stabilizer हमारा कैसा दिखाई पड़ रहा है। ये देखिए इस तरीके से कुछ ये दिखाई पड़ रहा है। अब सबसे पहले हम इस पर रिले की कॉइल के कनेक्शन करेंगे। रिले की कॉइल के कनेक्शन इसलिए करेंगे क्योंकि इस पर सर्किट से हमारा जो माइक्रो कंट्रोलर किट है उसका करंट इस पर पहुंचेगा और हमारी रिले ऑपरेट होगी। सबसे पहले वही कनेक्शन करते हैं। ये देखिए हर रिले में दो दो पॉइंट निकले हुए हैं। तो इसमें से हम क्या करेंगे, जितनी भी रिले हैं इन सबका एक एक पॉइंट हम पहले कॉमन कर लेंगे एक वायर से, वो वायर हमारा किट में कॉमन हो जाए। तो चलिए अब ये कनेक्शंस करते हैं। ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से देखने वाली बात है ये। सारी रिले का एक एक पॉइंट हम कॉमन करेंगे। ये पॉइंट हमारा किट में, जहाँ पर हमने आपको कहा कि आगे किट के कनेक्शंस भी बताएंगे। तो देखिए पहले ये कॉमन करते हैं और उसके बाद में एक एक वायर हम हर रिले पर से इंडिविजुअल निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों हमने रिले की कॉइल के सारे कनेक्शंस कर लिए हैं। अब इसके बाद हम जो हमारी एमसीबी वगैरह लगी है उसके कनेक्शंस करें। देखिए हमारे stabilizer के अंदर इनपुट सप्लाई एमसीबी के थ्रू जाएगी, यानी पहले इनपुट हमारी एमसीबी में आएगी, उसके बाद इनपुट लेके कॉमन के थ्रू पूरे stabilizer में इनपुट सप्लाई जाएगी। तो हमें यहाँ पर वायर अच्छे से टाइट करना है। वायर हम ढाई एम एम या फिर फोर एम एम यूज़ कर सकते हैं। लूजिंग बिल्कुल नहीं होना चाहिए, लूजिंग होगी तो हमारी एमसीबी जल जाती है। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वायर अच्छे से टाइट हो जाए दोनों सिरों पर। एक सिरे पर इनपुट सप्लाई आएगी एस टी थ्री के थ्रू और दूसरे सिरे से ये वायर निकलकर हमारा इनपुट रिले के कॉमन पर कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए ये भी हम करने के बाद एमसीबी फिट कर लेते हैं। ये देखिए एमसीबी के दूसरे पॉइंट से निकला हुआ वायर हम इनपुट रिले के कॉमन पर कनेक्ट करेंगे। देखिए ये रिले हमारी इनपुट रिले है, तो इस पर हम इसे टाइट कर देंगे बहुत अच्छे से।
इसके बाद हम एक वायर इनपुट रिले के एनओ वाले पॉइंट से लेकर इनपुट टू रिले के पोल पर कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आए तो यार इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि देखो आप हमारे वीडियो को लाइक करोगे तभी हमें मोटिवेशन मिलेगा, हम अच्छे से अच्छे वीडियो बनाएंगे आपके लिए। तो प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, ये आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है। चलिए दोस्तों, ये वायर तो हमारा कनेक्ट हो गया। अब इसके बाद हम एक वायर लेकर हमारी जो आउटपुट रिले है इसके पोल से लेकर हमारी हाई कट और टाइमर के रिले के पोल पर कनेक्ट कर देंगे। ये देखिए, इन दोनों पॉइंट्स को हम आपस में कॉमन कर देंगे। ये देखिए, ये कनेक्शन भी हमारा हो गया। अब हम ट्रांसफार्मर के कनेक्शन समझ लेते हैं। देखिए, ट्रांसफार्मर का पहला वायर इनपुट रिले के एनसी पर कनेक्ट करेंगे, दूसरा वायर इनपुट टू रिले के एनसी पर कनेक्ट करेंगे, तीसरा वायर आउटपुट रिले के एनओ पर कनेक्ट कर देंगे, चौथा वायर आउटपुट रिले के एनसी और इनपुट टू रिले के एनओ पर कॉमन हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से हम ट्रांसफार्मर के कनेक्शन भी कर लेते हैं। तो ये कोई भी ट्रांसफार्मर हो, 90 वोल्ट का या 110 का, जिसमें चार लूप्स निकली होती हैं, भले ही वो 500 वाट का stabilizer हो, आपका एक के वी का हो, दो के वी का हो, तीन के वी हो, दस के वी हो, सब पे कनेक्शन रिले के ऐसे ही होते हैं। और सबसे जो ज़्यादातर कनेक्शन यूज़ किए जाते हैं वो कनेक्शन यही हैं। तो आप किसी भी stabilizer में आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। ट्रांसफार्मर के कनेक्शंस करने के बाद हम एक वायर हमारी हाई कट और टाइमर की रिले के एनओ वाले पॉइंट से उठाएंगे। ये वायर हम सीधे एस टी थ्री पर कनेक्ट करेंगे। ये हमारे stabilizer की आउटपुट का वायर है। ये सारे कनेक्शंस करने के बाद अब voltage stabilizer में हम microcontroller kit install कर लेते हैं। तो ये microcontroller kit इसका सबसे ज़रूरी पार्ट है, इसके बिना stabilizer काम नहीं करेगा। तो इसे कनेक्शन समझ लीजिए। इसमें देखिए ज़ीरो ट्वेंटी फोर वोल्ट लिखा हुआ है। यहाँ पर हमारे मेन ट्रांसफार्मर से एसी सप्लाई आएगी जो कि 20 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट के बीच में हो सकती है। और इसके बाद में देखिए सी ओ लिखा हुआ है। ये हमारी जितनी भी रिले हैं इन सब की कॉइल का कॉमन वाला वायर यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा, जैसे आपको बताया था। और इसके बाद में देखिए I P to लिखा हुआ है। I P to means जो हमारी इनपुट टू रिले है, यानी सेकंड नंबर की जो रिले है उसकी कॉइल का कनेक्शन हम I P to पर कनेक्ट करेंगे। इसके बाद जो I P one लिखा हुआ है वो हमारी I P one हमारी इनपुट रिले है, तो हम उसकी कॉइल का कनेक्शन I P one पर कनेक्ट कर देंगे। देखिए पहली रिले ये हमारी इनपुट वन रिले है। इसके बाद में देखिए ओ पी लिखा हुआ है। ओ पी यानी जो आउटपुट, ये हमारी जो तीसरे नंबर की रिले है ये आउटपुट रिले है, इसकी कॉइल का कनेक्शन हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। लास्ट में हमारी हाई कट और टाइमर के लिए कॉइल का कनेक्शन यहाँ पर हम कनेक्ट करेंगे। इस तरह से ये सर्किट के कनेक्शन हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। और फिर देखिए इसमें सेटिंग करने के लिए केवल एक ही प्रीसेट दे रखा है। इस एक प्रीसेट से हम सभी रिले ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ तक कि इसका हाई कट भी इसी से सेट हो जाता है और एक ही बार में सेट हो जाता है, हमें अलग अलग सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए हमने ये सर्किट के कनेक्शंस कर लिए हैं जैसे कि आपको बताए थे। अब इसके बाद में हम इसे चेक करते हैं, टेस्ट करते हैं, देखते हैं हमारा stabilizer कैसा काम कर रहा है। तो हम इसे main line से सप्लाई देकर ऑन करते हैं, फिर इसके बाद इसे चेक करके दिखाते हैं आपको।
दोस्तों, stabilizer को चेक करने से पहले कुछ कनेक्शन हमारे बाकी रह गए हैं, वो भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए, स्विच के कनेक्शंस अभी हमने नहीं किए हैं। देखिए, स्विच पर हमें इनपुट और आउटपुट का कनेक्शन देना है और स्विच के बीच में से हमें एक वायर निकाल कर वोल्ट मीटर पर कनेक्ट करना है। तो इसे कनेक्शन समझ लीजिए। देखिए, जो हमारी आउटपुट रिले है उसके पोल से हम एक वायर निकाल कर स्विच के आउटपुट वाले पॉइंट पर कनेक्ट करेंगे। इनपुट रिले के पोल से एक वायर उठाकर हम इनपुट इसके स्विच के इनपुट वाले पॉइंट पर कनेक्ट करेंगे और स्विच के बीच में से एक वायर निकाल कर हम वोल्ट मीटर के किसी भी एक पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे और वोल्ट मीटर के दूसरे पॉइंट पर हम एक वायर न्यूट्रल से ले जाकर सीधे कनेक्ट कर देंगे। इस तरह से मीटर पर न्यूट्रल और फेस दोनों आ जाएंगे। न्यूट्रल डायरेक्ट आएगा, फेस जो आएगा वो स्विच के थ्रू आएगा। यानी हम स्विच को इनपुट पर सेलेक्ट करेंगे तो वो इनपुट बताएगा, आउटपुट पर सेलेक्ट करेंगे तो वो आउटपुट बताएगा। ये देखिए, बॉडी पर इनपुट और आउटपुट लिखा हुआ होता है। जिस साइड में आउटपुट लिखा हुआ है उस साइड में हमें आउटपुट रिले से कनेक्शन करना है, जिस साइड में इनपुट लिखा है उस साइड में हमें इनपुट रिले से कनेक्ट करना है। बीच में करने पर मीटर ऑफ हो जाता है क्योंकि इसे इनपुट और आउटपुट कोई भी सप्लाई नहीं पहुंचती है। ठीक है, बहुत आसान कनेक्शन है, आराम से आप इसे कर सकते हो। इसके बाद में एस टी थ्री के कनेक्शन भी कर लेते हैं। देखिए, पहले वाला वायर जो है ये हमने इनपुट बनाया है, बीच में ब्लैक वाला वायर जो है ये न्यूट्रल है और जो तीसरा वाला वायर है वो हमारा आउटपुट का वायर है, आउटपुट रिले पर से निकला हुआ है, यानी हाई कट और टाइमर रिले पर से निकला हुआ है, तो हम उसे आउटपुट बनाएंगे। तो इस तरह से हमारे एस टी थ्री के कनेक्शंस भी कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए अब इसे चेक करते हैं। हमने इसे main line से कनेक्ट कर दिया है। stabilizer हमारा इनपुट वोल्टेज दिखा रहा है बट आउटपुट वोल्टेज नहीं दिखा रहा है। आप देखते होंगे ये इंडिकेटर इसका ब्लिंक कर रहा है। ब्लिंक इसलिए कर रहा है क्योंकि अभी इसका टाइमर यानी जो टाइमर वाली रिले है वो ऑन नहीं हुई है। जब तक ये इंडिकेटर ब्लिंक करता रहेगा टाइमर की रिले ऑन नहीं होगी। इस तरह ये लगभग 30 से लेकर 40 सेकेंड तक इंडिकेटर ब्लिंक करता है। अगर हमें जल्दी स्टार्ट करना है तो इसमें ये रीसेट का स्विच रहता है किट के अंदर, हम उस जैक को आपस में दोनों पिनों को शॉर्ट कर देंगे या फिर इस पर कोई स्विच लगा देंगे और अगर हम उस स्विच को पुश करेंगे तो टाइमर हमारा जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। अब इसकी परफॉर्मेंस देख लीजिए। ये stabilizer हमारा 200-250 वोल्ट के बीच में वर्क करेगा। देखिए, इस प्रीसेट को हम घुमाकर इसे सेट करेंगे। प्रीसेट हमें एक ही बार घुमाना है, यानी एक कट हमें लेकर आना है इसका। अगर हमारी एक रिले कोई भी ऑन हो गई तो हमारी बाकी सारी रिले खुद ही सेट हो जाएगी। आपने देखा होगा voltage stabilizer के बहुत सारे सर्किट ऐसे होते हैं जिसमें हर रिले के लिए एक अलग प्रीसेट होता है, तो जिसे सेट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है और बहुत सारे लोग उसे सेट भी नहीं कर पाते हैं। बट इसमें आसानी ये है कि इसमें सभी रिले के लिए एक ही प्रीसेट है, एक रिले से ही सब कुछ सेट हो जाता है। ये देखिए, रिले हमारी ऑन हो चुकी है। अब हम इसके स्टेप्स चेक करते हैं। ये देखिए, 200-250 वोल्ट के बीच में ये stabilizer हमारा वर्क कर रहा है, बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। तो इसमें यही इसकी सहूलियत है, यही इसका बेनिफिट है। इसे वो लोग भी आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं जो ज़्यादा जानकारी नहीं है जिन्हें काम के बारे में, जो लोग voltage stabilizer के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं रखते वो लोग भी इसे आसानी से सेट कर सकते हैं। ये देखिए इनपुट वोल्टेज इनपुट वोल्टेज हम इसे अलग अलग दे रहे हैं अपने डिमर की सहायता से। और देखिए आउटपुट वोल्टेज ये 200 250 वोल्ट के बीच में निकाल रहा है, यानी ये प्रोजेक्ट हमारा सक्सेस रहा। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप हमसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके अपने सवाल पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।